हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके चैनल संजय सीआरडीएम में, और मैं Sanjay Kumar आज फिर से उपस्थित हुआ हूं अपनी एक नई वीडियो के साथ, एक नए कंटेंट के साथ। दोस्तों आज की जो वीडियो हमारी होने वाली है वो बायोलॉजी पर बेस्ड होने वाली है और आज से हम अपने इस चैनल पर बायोलॉजी की भी वीडियो डालते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बायोलॉजी की वीडियो आपको बहुत अच्छी डिटेल में आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। यदि आपको जूनियर SUPER TET की तैयारी करनी है और या टीजीटी की या फिर पीजीटी की तैयारी आपको करनी है तो बायोलॉजी हमारे चैनल पर आकर आप पढ़िए, आप निश्चित रूप से सफल हो जाएंगे, आपकी सफलता हंड्रेड परसेंट रहेगी। ठीक है, ये हमारा वादा है आपसे। और आज की हमारी वीडियो फर्स्ट हम पूरी डिटेल से बायोलॉजी समझाने वाले हैं आपको दोस्तों। तो याद रखिए कि आप हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर देना। ठीक है दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा उसको शेयर कर देना। तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो। ठीक है दोस्तों, तो आज की जो वीडियो है वो बायोलॉजी के पार्ट फर्स्ट में आज हम शुरुआत से स्टार्ट करते हैं, यानी कि स्टार्टिंग से। तो स्टार्टिंग से बात क्या करेंगे, अब हम बात करते हैं बायोलॉजी में। ये है शरीर, हमारा मानव शरीर। मानव शरीर अंग तंत्रों से मिलकर बना होता है। किससे मिलकर बना होता है? अंग तंत्रों से मिलकर बना होता है। और अंग तंत्र जो हैं ये अंगों से मिलकर बने होते हैं, मिलकर बने होते हैं दोस्तों, अंगों से मिलकर बने होते हैं। और जो अंग हैं ये अंग ऊतकों से मिलकर बने होते हैं। किससे? ऊतकों से मिलकर बने होते हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि साइंस की वह शाखा जिसमें ऊतकों जिसमें ऊतकों का अध्ययन किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं हिस्टोलॉजी। क्या कहते हैं उसको हम? हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी हम उसको कहते हैं जिसमें ऊतकों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन तो आपको यहीं से मिल जाता है। ठीक, इसके बाद ऊतकों, जो ऊतक हैं ये किससे मिलकर बने होते हैं? ये बने होते हैं कोशिकाओं से मिलकर, यानी कि कोशिकाओं से। तो इसका मतलब है कि यदि आपको कोशिका पढ़नी है तो कोशिका पढ़ने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ से स्टार्टिंग करनी पड़ेगी, यानी कि ये सब कुछ पढ़ना पड़ेगा कोशिका में। क्या क्या? ऊतक भी पढ़ने पड़ेंगे, अंग तंत्र भी पढ़ने पड़ेंगे आपको। ठीक है नहीं, शरीर के बारे में जानकारी पूरी पढ़नी है आपको। तो ये हमें कोशिका के बारे में जानकारी। तो को अब बात करते हैं, यहाँ से भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, क्या कि दोस्तों कि साइंस की वह शाखा, साइंस की वह शाखा जिसमें कोशिकाओं का अध्ययन, यानी कि कोशिका मतलब सेल्स, सेल्स का अध्ययन करते हैं उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं दोस्तों साइटोलॉजी। क्या कहते हैं उसको दोस्तों? साइटोलॉजी कहते हैं उसको हम, जिसमें कोशिकाओं का अध्ययन करते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी कि सेल्स का अध्ययन करते हैं। तो अब <clears throat> बात करते हैं दोस्तों इसमें सबसे पहले अंगतंत्रों की। ठीक है, अंगतंत्र से हम स्टार्ट करेंगे। तो अंगतंत्र में सबसे पहले देखते हैं कि अंगतंत्र कितने प्रकार के होते हैं।
अंग तंत्र कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? तो अंग तंत्र यानी कि हमारी बॉडी जो अंग तंत्रों से भिन्न भिन्न अंग तंत्रों से मिलकर बनी है और प्रत्येक अंग तंत्र का जो है वो अपना अलग अलग कार्य होता है। और ये अंग तंत्र जो है हमारे, इनका कार्य क्या क्या होता है बॉडी के अंदर जो अंग तंत्र हैं। अब देखो इसमें <clears throat> हम बात करते हैं अंग तंत्र के सबसे पहले प्रकार की। तो अंग तंत्र कितने प्रकार के होते हैं? अंग तंत्र जो हैं कुल अगर देखा जाए तो टोटल दस प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? अंग तंत्र कुल दस प्रकार के होते हैं और ये कौन-कौन से होते हैं ये जान लेते हैं। सबसे पहला अंग तंत्र हमारा होता है दोस्तों, सबसे पहला ये होता है पोषण तथा पाचन तंत्र। कौन सा होता है अंग तंत्र हमारा? सबसे पहला पोषण तथा पाचन तंत्र, ठीक है नहीं, ये पहला अंग तंत्र है। दूसरा अंग तंत्र होता है श्वसन तंत्र। कौन सा होता है दोस्तों? श्वसन तंत्र, ये दूसरा अंग तंत्र है। तीसरा होता है परिसंचरण तंत्र। तीसरे नंबर का कौन सा तंत्र है? परिसंचरण तंत्र। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है ये, ये जो परिसंचरण तंत्र है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज हम सबसे पहले इसी को पढ़ने वाले हैं। तो चौथे नंबर का होता है उत्सर्जन तंत्र। क्या होता है? उत्सर्जन तंत्र। पांचवें नंबर का होता है प्रजनन तंत्र, प्रजनन तंत्र। छठे नंबर का होता है तंत्रिका तंत्र। कौन सा होता है? तंत्रिका तंत्र। सातवें नंबर का होता है प्रतिरक्षा तंत्र। कौन सा होता है दोस्तों? प्रतिरक्षा तंत्र। आठवें नंबर पर होता है अंतःस्रावी तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र। नौवें नंबर पर है कंकाल तंत्र। क्या होता है दोस्तों? कंकाल तंत्र। और दसवां होता है हमारा पेशीय तंत्र। ठीक है दोस्तों, कौन सा होता है? पेशीय तंत्र। यानी कि कुल अंग तंत्र जो है हमारे वो दस प्रकार के हैं और ये जो दस प्रकार के अंग तंत्र हैं वो ये हैं। पहला पोषण तथा पाचन तंत्र, दूसरा श्वसन तंत्र, तीसरा परिसंचरण तंत्र, चौथा उत्सर्जन तंत्र, पांचवा प्रजनन तंत्र, छठा तंत्रिका तंत्र, सातवां प्रतिरक्षा तंत्र, आठवां अंतःस्रावी तंत्र, नौवां कंकाल तंत्र और दसवां पेशीय तंत्र। ठीक है दोस्तों, ये तो हैं हमारे अंग तंत्र। अब बात करते हैं हम आज परिसंचरण तंत्र की। किसकी बात करेंगे आज हम? परिसंचरण तंत्र की। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं प्रत्येक एग्जाम में, आपका चाहे जूनियर का SUPER TET ही क्यों ना हो, इसमें भी जरूर यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। ठीक है दोस्तों, और आपका चाहे टीजीटी का एग्जाम हो या आपका पीजीटी का एग्जाम हो, पीजीटी बायोलॉजी में आपका एग्जाम हो, तो वहाँ पर भी यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं इसकी। तो परिसंचरण तंत्र, परिसंचरण तंत्र को अंग्रेजी में हम कहते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। क्या कहते हैं दोस्तों इसको? Circulatory system. ये एक सर्कुलेटरी सिस्टम है। सर्कुलेटरी का सिस्टम है मतलब कि किसी भी चीज़ को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना और फिर पुनः वो उस स्थान से पहले स्थान पर किसी दूसरी चीज़ को ले आना, यानी कि एक सर्कुलर तंत्र है इसका। ठीक है नहीं, सर्कुलर का मतलब एक सर्कुलर साइक्लिक तंत्र। अब देखो दोस्तों, इसका जो दूसरा नाम है परिसंचरण तंत्र का, इसको हम या कहते हैं क्या? कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। क्या कहते हैं इसको हम? Cardiovascular system. Cardiovascular system को हिंदी में क्या कहते हैं दोस्तों? हिंदी में कहते हैं इसको हृदयावरणीय तंत्र। क्या कहते हैं? हृदयावरणीय तंत्र, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। ये परिसंचरण तंत्र को ही हम कहते हैं दोस्तों। ठीक है, अगर ये कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम भी आपको लिखा मिल जाए तो समझ लेना ये परिसंचरण तंत्र ही है, यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम ही है। देखो दोस्तों, ये परिसंचरण तंत्र में होता क्या है, क्या होता है? आपसे एक क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं। सबसे पहले आप बताइए कि मनुष्य को यानी कि मानव को जिंदा रहने के लिए उसको वायु की आवश्यकता है या फिर ऑक्सीजन की आवश्यकता है? बताइए किसकी आवश्यकता है? बिल्कुल सही, आप बिल्कुल सही बता रहे हैं कि किसकी आवश्यकता है? ऑक्सीजन की आवश्यकता है। किसकी आवश्यकता है? ऑक्सीजन की, ना कि वायु की। वायु में जो ऑक्सीजन है उसकी आवश्यकता है हमें। मनुष्य को ऑक्सीजन मिलेगी तो वो जीवित रहेगा, उसी के द्वारा पूरा परिसंचरण होगा बॉडी के अंदर। ठीक है, अब देखो होता क्या है इसमें। इसमें होता है कि हम जब सांस लेते हैं तो सांस लेंगे हम अंदर की ओर, तो हमारे जो फेफड़े हैं उस फेफड़े में क्या चली जाएगी? वायु चली जाएगी। यानी कि ये फेफड़े हैं, ये क्या है दोस्तों? फेफड़े हैं, ये फेफड़ा है। इस फेफड़े में वायु आ गई जब हमने सांस लिया, तो ये फेफड़े से जो ब्लड है, हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड है वो ब्लड ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेगा। किसको ले लेगा यहाँ से? ऑक्सीजन को। यानी कि जो फेफड़े हैं ये फेफड़े ऑक्सीजन को ब्लड को दे देंगे। और जब ये ब्लड यहाँ से ऑक्सीजन लेगा तो अब ये ब्लड करेगा क्या यहाँ? देखो ब्लड का क्या काम करे होगा यहाँ पर, ये ब्लड यहाँ से डॉट डॉट डॉट, देखो ये मैंने दिखाया एरो के द्वारा, क्या करेगा? ऑक्सीडेशन, यानी कि ब्लड ऑक्सीडेशन कर लेगा इसका। ठीक है नहीं, ऑक्सीजन का क्या करेगा ब्लड? ऑक्सीडेशन। अब ऑक्सीडेशन क्या है? एक रिएक्शन होती है, ठीक है नहीं, एक क्रिया होती है। तो ये क्रिया किस प्रकार से होगी? ये क्रिया होगी, देखो ये जो ब्लड है हमारी बॉडी के अंदर ग्लूकोज और प्लस ऑक्सीजन को मिक्स करके ऑक्सीजन करेगा, यानी कि इसमें ग्लूकोज होगा ब्लड के अंदर जो, और प्लस ऑक्सीजन लेगा, तो ग्लूकोज और ऑक्सीजन दोनों को मिलाकर ऑक्सीडेशन होगा इसका। और ये जो ऑक्सीडेशन होगा इसमें क्या होगा, इसमें कुछ तो एनर्जी मिलेगी हमें, यानी कि हमारी बॉडी को एनर्जी मिलेगी, ठीक है नहीं, जहाँ जहाँ सेल्स को एनर्जी की जरूरत है वो उसको एनर्जी मिल जाएगी, यानी कि एनर्जी। फिर दूसरे नंबर पर सिक्स C O two, six C O two मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, कुछ कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगी, वो मुक्त हो जाएगी, ठीक है नहीं, वो क्या हो जाएगी, उससे मुक्त हो जाएगी। और plus six H two O, six H two मतलब कुछ मात्रा में जल बाहर निकल जाएगा, ठीक है नहीं। तो क्या हुआ, यहाँ से जो ब्लड है, ब्लड ने यहाँ से ऑक्सीजन ली, ऑक्सीजन लेकर उसको ऑक्सीडेशन किया, किसके साथ, ग्लूकोज के साथ ऑक्सीडेशन किया, ऑक्सीजन को मिलाकर ऑक्सीजन प्लस ग्लूकोज यानी कि six O two plus glucose energy मिली, और एनर्जी के साथ क्या मिला, सिक्स सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को मुक्त किया वहां से, और सिक्स एच टू ओ जल वहां पर मिला। ठीक है दोस्तों, ये रिएक्शन बन गई, ये क्रिया हो गई, इसे हम कहेंगे ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से देखो ये क्या होगा, जो सिक्स सी ओ टू है, ये सी ओ टू हमारी बॉडी के अंदर तो रहेगी नहीं, ठीक है, इस सिक्स सी ओ टू को ये ब्लड क्या कर देगा, ये ब्लड देखो यहाँ से फिर फेफड़ों को दे देगा जाके, किसको दे देगा, ये फेफड़ों को ही वापस दे देगा। यानी कि फेफड़ों से उसने ऑक्सीजन ली थी, ऑक्सीडेशन किया, ऑक्सीडेशन के बाद में जो सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड निकली, उस कार्बन डाइऑक्साइड को उसने फेफड़ों को दे दिया। किसको दे दिया उसने, फेफड़ों को दे दिया। अब जब उसने फेफड़ों को दिया तो उसके बाद देखो हुआ क्या, ठीक है, <clears throat> वो और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल गई, ठीक है, फेफड़ों ने क्या करा, उसको बाहर निकाल दिया और बाहर से ऑक्सीजन ले ली, और फिर यही रिएक्शन चलती रही, फिर कार्बन डाइऑक्साइड बनी, फिर कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़ों ने बाहर निकाल दिया, यानी कि हमने बाहर निकाल दिया। तो इस प्रकार से ये परिसंचरण हुआ, ठीक है, इसी को कहते हैं परिसंचरण तंत्र। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं परिसंचरण यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम के कुछ कार्यों की, इसके कुछ प्रमुख कार्य, इसके जो मुख्य कार्य हैं वो क्या-क्या होते हैं, कौन-कौन से इसके मुख्य कार्य होते हैं। उससे पहले दोस्तों आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मुख्य कार्य इसके मैं फिर आपको बता देता हूँ। ठीक है दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने। अब इसके कुछ मुख्य कार्य देखो, जो परिसंचरण तंत्र के मुख्य कार्य होते हैं, सबसे पहला जो मुख्य कार्य है उसका, वो मुख्य कार्य है यही हमारा कि वर्क सबसे पहले O2 तथा CO2 का संवहन करता है। क्या करता है ये? संवहन। संवहन का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना। ठीक है, किसी चीज़ को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना, उसे हम कहेंगे संवहन क्रिया। ठीक है दोस्तों, जैसे आपने एनर्जी के बारे में पढ़ा होगा फिजिक्स में, उसमें हम एनर्जी पढ़ते हैं तो ऊर्जा का, ऊर्जा तीन प्रकार से जो है जाती है, तीन प्रकार से ट्रांसफ़र होती है। एक तो सबसे पहली होती है संवहन द्वारा, ठीक है नहीं, एक होती है कंडक्शन द्वारा। कंडक्शन का मतलब होता है चालन द्वारा, एक चालन द्वारा, संवहन द्वारा, तीसरी होती है विकिरण द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो उसी प्रकार जैसे वहाँ संवहन हो रहा है उसी प्रकार से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ऊर्जा जा रही है, वैसे ही यहाँ पर जो O2 और CO2 का संवहन करता है परिसंचरण तंत्र। ठीक है नहीं, ऑक्सीजन देखो यहाँ से ऑक्सीजन फेफड़ों से लेकर गया और जि, जिसको जरूरत पड़ी वहाँ पर दी, इसका क्या करा, ऑक्सीडेशन करा, CO2 मुक्त हुई, फिर CO2 को कहाँ के ले गया ब्लड, फेफड़ों में ले गया, यानी कि फेफड़ों को उसने वापस CO2 दे दी। ठीक है, क्या दी, CO2 दी, ऑक्सीजन के बदले में CO2 दे दी। तो सबसे पहला मुख्य कार्य तो इसका यही हो गया। ठीक है दोस्तों, अब दूसरे नंबर का जो मुख्य कार्य है वो है पोषण तत्वों तथा उत्सर्जी पदार्थों का संवहन। दूसरा क्या है इसका, पोषण तत्वों, पोषण, पोषण तत्वों तथा उत्सर्जी, तथा उत्सर्जी पदार्थों, उत्सर्जी पदार्थों का संवहन। ठीक है दोस्तों, संवहन करना ये दूसरा इसका कार्य होता है परिसंचरण तंत्र यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम का। ठीक है दोस्तों, इसका तीसरा कार्य क्या होता है, तीसरा कार्य होता है हार्मोन्स, यानी कि जो कोशिकाएं या जो भी सेल्स इसके अंदर हैं या जो भी इसके अंदर तंत्र हैं या ऊतक हैं जो वहाँ पर हार्मोन्स डेवलप करते हैं, उन हार्मोन्स का संवहन करना। ठीक है, ये भी क्या करते हैं हमारे परिसंचरण तंत्र ही संवहन करते हैं किसका, हार्मोन्स का, यानी कि हार्मोन का संवहन करना, संवहन करना। ठीक है, संवहन करना, ये क्या है हमारा तीसरे नंबर का इसका कार्य है। अब चौथे नंबर का जो कार्य है वो भी महत्वपूर्ण है। चौथे नंबर का जो कार्य होता है इसका परिसंचरण तंत्र का यानी सर्कुलेटरी सिस्टम का, तो ये क्या होता है, चौथे नंबर का होता है कि यह है, यह है आयन, ठीक है, यह है क्या, आयन साल्ट, आयन और साल्ट का संवहन करता है। क्या करता है ये, का संवहन करना, आयन तथा साल्ट का संवहन करना। ठीक है नहीं, ये इसके चार प्रमुख कार्य हैं, इसके चार ये महत्वपूर्ण कार्य हैं और <clears throat> ये किसके हैं, परिसंचरण तंत्र के कार्य। दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे और भी ज़्यादा डीपली हम हर टॉपिक को बहुत अच्छे से आपको समझाने वाले हैं। ठीक है, इनको नोट जरूर करते रहें स्क्रीनशॉट लेकर और एक एक पॉइंट को समझते रहें। ठीक है, सारी बेसिक चीज़ें मैं बायोलॉजी में आपको समझाऊंगा और हमारे चैनल पर आप physics की भी तैयारी कर सकते हैं और हमारे चैनल पर आप केमिस्ट्री की भी तैयारी कर सकते हैं और हमारे चैनल पर आप मैथमेटिक्स की भी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब मिलते हैं आपसे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।